Hello everyone, welcome back to my channel Kavish academy. इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 86 से लेके 100 तक। ओके, तो इसी के साथ आपका सेंट्रल यूनिवर्सिटी 2020 का जो paper solution की वीडियो है वो कंप्लीट हो जाएगी। बाकी के जो क्वेश्चन थे वो ऑलरेडी मैंने लास्ट वीडियो के अंदर डिस्कस कर दिया है, part first, second, third and fourth के अंदर। तो अगर आपने वो सारी वीडियोस नहीं देखी देन आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लेना, अदरवाइज़ आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। ओके, सो सेंट्रल यूनिवर्सिटी की 2020 की मेरी लास्ट वीडियो है। उसके बाद आपका जो भी एग्ज़ाम का लाइक फॉर्म आएगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगी, एग्ज़ाम की जो भी डेट आएगी तो इन्फॉर्म कर दूंगी। एंड अगर आप मुझे टेलीग्राम group में ज्वाइन करना चाहते हो तो at the rate kavish academy मेरा टेलीग्राम group है, तो वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी, मेरे इस चैनल पे आपको 2014, 16, 2018 एंड 19 और 2020 ये भी हो गया ना, इन सब के मीन्स आपको लास्ट फाइव ईयर की paper solution मिल जाएंगी। तो अगर आप वो देखोगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। एंड रही बात आपकी 2015 की पेपर की एंड 2017 की पेपर भी, एक्चुअली क्या है ना कि ये जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है वो ऑनलाइन अपना पेपर कहीं अपलोड नहीं करती है। तो ये जो ये जो पेपर है ना 2018, 16, 2014, जो ये जो पेपर जो मुझे मिले हैं ना वो भी मुझे लाइक किसी स्टूडेंट के थ्रू मिले हैं। ओके, तो तो वही चीज़ है कि 2015 एंड 17 का तो मिल नहीं पाया। तो अगर आपके पास 2050, 2015 एंड 17 का पेपर पीडीएफ है देन आप मुझे मेल कर देना, तो उसको भी मैं उसके पेपर में आपको सॉल्व करवा दूंगी। ओके, सो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है then please subscribe my channel. Now question number 86, non-cyclic uh, photophosphorylation in the C3 plant lead to production of। तो देखो ये जो टॉपिक है ना, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ये प्लांट uh, ये बॉटनी से टॉपिक है, प्लांट फिजियोलॉजी से कोई टॉपिक है। एंड ये टॉपिक तो आएगा ही आएगा, अगर ये नहीं पूछा तो क्या पूछा, मीन्स प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर ये टॉपिक तो इंपॉर्टेंट ही है। तो देखो non cyclic and cyclic phosphorylation के बारे में आपको पता होना चाहिए। Non cyclic phosphorylation that is also known as the Z scheme phosphorylation. Okay, उसको और भी नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि इसकी जो प्रोसेस है वो आप अच्छे से देख लेना, इसके बारे में एक दो क्वेश्चन तो आ ही जाएगा। तो यहाँ पे किस किस का चीज़ का प्रोडक्शन होगा, तो देखो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे आपका देखो एन ए डी पी है वो कन्वर्ट होती है N A D P H, means N A D P H का फॉर्मेशन हो रहा है। एंड यहाँ पे बी सिक्स एफ कॉम्प्लेक्स है, यहाँ पे ए टी पी का सिंथेसिस हो रहा है। तो दो चीज़ों का सिंथेसिस हो रहा है, पहली चीज़ तो एन ए डी पी एच का एंड दूसरा ए टी पी का। यहाँ पे क्वेश्चन में ये तो पूछा गया है ना, इन दोनों के बारे में पूछा गया। सो यहाँ पे आप N A D P H not N A D P, ध्यान रखना। ओके, इसलिए आप जो बी ऑप्शन है आपको कंफ्यूजन करने के लिए दे रखा है, that is the N A D P. यहाँ पे एन ए डी पी नहीं होगा, एन ए डी पी एच होगा। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा ए करेक्ट। ओके, Question number 87, how many number of ATP molecule will generated by oxidation of one molecules of glucose through, through the aerobic respiration? कुछ नहीं है, सिंपल सा, एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल ब्रेक होगा तो कितनी एटीपी का फॉर्मेशन करेगा, पता ही है आपको 38 एटीपी, सो ऑप्शन नंबर सी होगा आपका करेक्ट। ये क्वेश्चन भी रिपीटेटिव है। Question number 88, in the five kingdom system of the classification the archaea and the nitrogen fixing organism, means यहाँ पे बैक्टीरिया की बात हो रही है। Okay, archaea and bacteria were included under, तो किसके अंदर इंक्लूडेड है, वो आपके इंक्लूडेड है in the Monera. So option number आपका होगा बी करेक्ट। ओके, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन से आपको क्या करना है कि जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन है ना, ये जो किंगडम जो क्लासिफिकेशन है वो कितने टाइप का होता है, किस किस किंगडम के अंदर कौन कौन सी लाइक ऐड करते गए, इसके लाइक, अ, होते हैं ना साइंटिस्ट कौन से थे, तो वो आपको एक बार अच्छे से लर्न करना है कि कभी-कभी आपको साइंटिस्ट के ऊपर क्वेश्चन आ गया तो कभी ये पूछा गया कि two, two system, two kingdom classification के अंदर कौन कौन इंक्लूड थे, इसके, इसको क्यों बोला गया वगैरह ना, तो इस टाइप के क्वेश्चन आ, आ जाते हैं। कुछ नहीं करना है, इलेवेंथ क्लास का जो फर्स्ट चैप्टर होता है उसके अंदर आपको यही दिखेगा ना किंगडम क्लासिफिकेशन, तो वहाँ से आप पढ़ सकते हो। Question number 89, the nucleosome core possess with. तो देखो कितना सिंपल क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन तो लाइक कितनी बार पूछा गया है, है ना। देखो आपको पता होगा, वेट वेट, ये जो, अ, डीएनए होता है, डीएनए, अ, जो होता है वो हिस्टोन के चारों ओर वेप्ट होता है ना। मान लो ये, अ, हिस्टोन है, उसके चारों ओर डीएनए वेप्ट होता है, एंड इस टाइप के स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं न्यूक्लियोसोम। ओके, तो देखो इस टाइप के क्वेश्चंस पे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, तो इसको आप ध्यान से सुनना। आपको पता है कि जो डीएनए होता है वो एसिडिक इन नेचर होता है। क्यों होता है डीएनए एसिडिक इन नेचर? क्योंकि उसके ऊपर, अ, फॉस्फेट प्रेजेंट होता है, तो फॉस्फेट की प्रेजेंस की वजह से डीएनए कैसा होता है, acidic in nature means negative in charge, ध्यान रखना। एंड, अ, हिस्टोन होता है पॉजिटिव इन चार्ज, क्यों? क्योंकि ये बेसिक इन नेचर होता है। अब बेसिक इन नेचर क्यों होता है? क्योंकि इसके पास ये टू अमीनो एसिड से बना होता है, that is the arginine, okay, and the lysine. तो यहाँ पे ये भी पूछा जाता है कि लाइसिन रिच कौन सा होता है, वो एच वन होता है, एच टू ए होता है, and H three and H four ये आपका आर्जिनिन रिच होता है। क्या होता है देखते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना कि जो हिस्टोन होता है वो बेसिक इन नेचर होता है, मीन्स पॉजिटिव चार्ज होता है। क्यों होता है? क्योंकि उसके पास टू अमीनो एसिड्स होते हैं, arginine and the lysine, two amino acid से बना होता है। तो यहाँ पे हिस्टोन की जीन फैमिली के बारे में देखते हैं। तो देखो हिस्टोन की जीन फैमिली आपको पता है कि एक होता है एच वन, दूसरा होता है आपका एच टू ए, तीसरा होता है H two, wait, H two B, and the third one is the H three and fourth one is the H four. Means H one, H two A, H two B and H three and H four. Means gene family कितनी होती है इसकी? फाइव जीन फैमिली होती है। तो यहाँ पे क्या होता है ना कि जो ये जो ये इतना वाला पोर्शन, इतना वाला जो पोर्शन होता है ये आपका बनाता है ऑक्टोमर। क्या बनाता है? ऑक्टोमर। इसको हम बोलते हैं कोर हिस्टोन। क्या बोलते हैं? Core histone.
इसको तो हम बोलते हैं कोर हिस्टोन, ये जो एच वन होता है उसको बोलते हैं हम लिंकर हिस्टोन, क्योंकि वो लिंक करके रखता है। कैसे हम अभी बताते हैं। देखो ये मान लो ये हिस्टोन है, हिस्टोन की किसके one two and three and four, तो ये चार यूनिट है। ऐसे क्या है, H two A, H two B and H three and H four. Okay, तो यहाँ पे इसमें क्या होता है कि हिस्टोन की ऑक्टोमर फॉर्म होता है, ऑक्टोमर मीन्स इसका डबल कर लो, इसी के जस्ट पीछे, इसी के जस्ट पीछे हम इसमें दिखे, दिखेगा नहीं है ना, आप ऐसे कर लो, इसका डबल कर लो, इसको मैं टू से इंटू कर लूँ है ना, डबल कर लो, तो ये सारा स्ट्रक्चर बनाता है आपका, अ, इसको हम बोलते हैं कोर हिस्टोन। ओके, तो यहाँ पे इसी के चारों ओर क्या होता है कि जो डीएनए होता है उसके चारों ओर वेप्ट होता है, ऐसे इसके चारों ओर क्या होगा, वेप्ड होगा। अब वो जो डीएनए कितना वेप्ड होगा वो होगा 200 अप्रॉक्स बेस पेयर, कितना, 200 बेस पेयर। तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो जब डीएनए प्लस हिस्टोन, डीएनए प्लस, अ, इसका जो ऑक्टोमर जो हिस्टोन कोर है वो मिलेगा तो उसको हम बोलते हैं न्यूक्लियोसोम। ओके, तो न्यूक्लियोसोम, तो यहाँ पे क्वेश्चन में ये भी पूछ लिया जाता है कि जो न्यूक्लियोसोम होता है वो कितनी हिस्टोन यूनिट का बना होता है, तो हमें पता है कि H two A, H two B, H three and H four, इन दोनों की दो दो यूनिट, मीन्स देखो ऑप्शन नंबर सी के अंदर क्या दे रखा है, H two A, H two B, H two, H three and H four into two. Okay, उसकी दो दो यूनिट से बना होता है प्लस डीएनए। तो यहाँ पे जो आपका आंसर होगा that is option number C. अब एक तो ये हो गया, अगर ऐसा कैसे और ऐसे सामने बना लूँ ऐसे, फिर इसको ऐसे कर दूँ, है ना, तो ये, ये तो दो स्टोन को बीच में जो जुड़ता है ना, ये आपका होता है एच वन। तो ये चीज़ ध्यान रखना। और फिर जब दो एक से ज़्यादा न्यूक्लियोसोम एक दूसरे से बाइंड होंगे एंड एच वन लिंकर बनाएंगे तो उसको हम बोलते हैं क्रोमेटोसोम। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखना। ओके, इस ऑप्शन नंबर आपका होगा सी करेक्ट। तो ऑक्टोमर, जो ऑक्टोमर बन रहा है वो क्या है, इन दोनों की डबल यूनिट है, H two A, H two B, H three and H four, इनकी दो दो, है ना। ये क्वेश्चंस काफ़ी बार आ गए, बहुत बार आता है, अलग अलग टाइप में अलग अलग वे में पूछा गया है। जो जो वर्ड्स मैंने यहाँ पे बोला है, एक, एक दो मीन्स क्वेश्चन आए रखा है। कभी पूछा गया है कि डीएनए का नेचर कैसा होता है, नेगेटिव इन चार्ज होता है, एसिडिक इन नेचर होता है। कभी पूछा गया हिस्टोन का कैसा नेचर होता है, हिस्टोन के अंदर कौन से अमीनो एसिड्स होते हैं। कभी ये पूछा गया है कि डीएनए का जो डीएनए वेप्ट होता है उसके चारों ओर वो कितनी बेस पेयर का होता है, तो 200 बेस पेयर का होता है, है ना। तो कभी ये पूछा जाता है कि कितने, अ, हिस्टोन से बाइंड होता है, तो चार मीन्स होता है ना two A, two, H two A, H two B, H three and H four and उसकी भी दो दो यूनिट, आगे दो, आ, पीछे दो, है ना, मीन्स दो दो यूनिट ऐसे, मीन्स ये चार फॉर्म में इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। ये दो बार लिखेंगे, इसको भी दो बार लिख लो, है ना, ऐसे करके। तो ये सारे इस टाइप के क्वेश्चंस एक बार आ चुका है, सो आपको इसको ध्यान रखना। ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर जो आपका होगा सी करेक्ट होगा।
Wait, the cyclic of the element, okay को छोड़ा तो नहीं, okay, the cyclic of the element, uh, in an ecosystem is called. तो यहाँ पे आपको पूछा गया the cyclic of element is an ecosystem, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं बायोजियोकेमिकल साइकिल्स। ऑप्शन नंबर आपका होगा बी करेक्ट। बायोजियोकेमिकल साइकिल्स के एग्जाम्पल्स भी पूछे जाते हैं, कौन कौन से न्यूट्रिशन होते हैं, जियो, अ, जियो, अ, जियोलॉजिकल साइकिल्स के, जियोकेमिकल साइकिल्स, इनके सबके जो एग्जाम्पल्स होते हैं वो आप एक बार देख लेना ना। Question number 91, which one of the following is most appropriate to describe the term cell line. इनमें से कौन सा वर्ड है जो सेल लाइन को डिस्क्राइब करता है? तो सेल लाइन को हम क्या बोलते हैं, देखो पहली चीज़ तो ये आता है कि सेल लाइन होता है क्या। Cell line are the culture of the animal cell that can be propagate rapid, uh, repeatedly and the some time indefinitely. They arise from the primary cell culture. क्या दे रखा है, ये किससे अराइज होता है, वेट, किससे अराइज होता है, ये प्राइमरी सेल कल्चर से अराइज होता है ना। तो हम इसको ये बोल सकते हैं the cell line is the sub culturing of primary sub culture, है ना। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा बी करेक्ट। ना क्वेश्चन नंबर आपका होगा question number 9, the enzyme use in standard PCR based gene amplification. तो जो पीसीआर के अंदर जो एंजाइम यूज आता है वो कौन सा एंजाइम होता है? तो आपको पता होगा कि जो डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट है ना, डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट क्या करता है, उसके पास तीन एक्टिविटी होती है। और डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट को हम, अ, कॉइलेनबर्ग एंजाइम भी बोलते हैं ना। इसके पास तीन एक्टिविटीज़ होती है। पहली एक्टिविटी क्या होगी, 5 to 3 prime polymerization, means, uh, nucleotide का ऐड करना 5 टू 3 प्राइम में, ओके। सेकेंड एक्टिविटी क्या होगी इसके पास, 3 to 5 prime exonuclease proof reading, means, uh, कोई गलत न्यूक्लियोटाइड तो ऐड नहीं हुआ तो वो प्रूफ रीडिंग में, uh, प्रूफ रीडिंग भी करता है। तीसरी एक्टिविटी इसके पास होगी 5 टू 3 प्राइम, ध्यान से सुनना, exonuclease, exonuclease activity, okay. Exonuclease activity का मतलब होता है, अ, प्राइमर रिमूव, तो यहाँ पे प्राइमर रिमूवल एक्टिविटी। तो प्राइमर रिमूवल एक्टिविटी कहाँ से होती है, 5 to 3 prime and the, अ, वापस प्रूफ रीडिंग किसकी बेस पे होती है, 3 टू 5 प्राइम एक्सोन्यूक्लियस। तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो क्या होता है ना कि जो पीसीआर के अंदर प्राइमर को रिमूव करने की ज़रूरत नहीं होती है, है ना। तो प्राइमर को रिमूव, अ, हमें डीएनए की कॉपीज़ करनी है बट प्राइमर को रिमूव नहीं करना है। तो प्राइमर, अ, अ, प्राइमर को रिमूव नहीं करना है तो हमें क्या करना होगा, कुछ ऐसा करना होगा इस, इस डीएनए पॉलीमरेज के अंदर कि ये जो एक्टिविटी है इसको रिमूव कर ले, जो प्राइमर रिमूवल एक्टिविटी है इसको रिमूव कर ले। तो अगर डीएनए पॉलीमरेज के अंदर, ध्यान से सुनना, अगर डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट के अंदर अगर हम, अ, 5 prime to 3 prime exonuclease primer removal activity अगर रिमूव कर लेते हैं तो उस टाइप की जो, जो फ्रैगमेंट बचता है ना, उस फ्रैगमेंट को हम बोलते हैं कैलनाउ फ्रैगमेंट, ओके।
तो, अ, इसी कैलनाउ फ्रैगमेंट को हम एक एंजाइम बोलते हैं। अगर वो एंजाइम की जैसे फंक्शन करेगा तो हम उसको बोलेंगे टैग पॉलीमरेज। तो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, पीसीआर में कौन सा एंजाइम यूज आ रहा है, तो एंजाइम की बात हो रही है तो हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, Taq DNA polymerase, that is option number A. तो Taq DNA polymerase normal DNA से कैसे डिफरेंट होता है, क्योंकि उसके अंदर प्राइमर रिमूवल एक्टिविटी नहीं होती है। इट मीन्स इसके पास 3 टू 5 प्राइम एक्टिविटी नहीं होगी। ओके, ये क्या करेगा, पॉलीमराइजेशन करेगा एंड प्रूफ रीडिंग करेगा, बट प्राइमर को रिमूव नहीं करेगा। ओके, इस ऑप्शन नंबर आपका होगा ए करेक्ट। यहाँ पे एंजाइम की बात हुई ना, फ्रैगमेंट की बात नहीं है। फ्रैगमेंट होता तो कैलनाउ फ्रैगमेंट बोलते हैं, बट एंजाइम पूछा गया है तो पीसीआर के अंदर जो एंजाइम उसका जो नाम दिए रखा है that is the Taq polymerase. So option number आपका होगा A correct. Question number 93, resolving power of the microscope can be increase by. ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस टॉपिक पे। ये टॉपिक है ना कि जो रिजॉल्विंग पावर है उसके पास कभी न्यूमेरिकल आ जाता है, कभी क्या आ जाता है, तो ध्यान रखना। तो देखो D is equal to 0.61 lambda upon n sin alpha. Sin, n sin, n sin alpha को हम क्या बोलते हैं, न्यूमेरिकल एपर्चर। लैम्डा को तो लैम्डा, डी क्या है, D is the resolution unit. Okay, अब देखो जो रिजोल्यूशन यूनिट है वो रिजोल्विंग पावर की इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या हुआ, क्वेश्चन में क्या दे रखा है, रिजोल्विंग पावर इंक्रीज। अगर रिजोल्विंग पावर को इंक्रीज करूंगी तो डी क्या हो रहा है, डिक्रीज होगा। देखो अब, अब यहाँ पे फॉर्मूले में आता है डी क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। अगर डी डिक्रीज होगा तो लैम्डा क्या होगा, इंक्रीज होगा। अगर लैम्डा यहाँ पे इंक्रीज होगा इसकी, तो ये, ये चीज़ नीचे है ना, तो न्यूमेरिकल एपर्चर क्या होगा, डिक्रीज होगा। अब क्वेश्चन पढ़ते हैं। ऐसा क्वेश्चन, क्वेश्चन में कहीं दे रखा है कि wavelength increase, sorry sorry wait wait wait, यहाँ पे क्या है, ये डी डिक्रीज हो रहा है, डी डिक्रीज हो रहा है तो ये भी, ये जो लैम्डा है वो भी क्या होगा, इसके इन्वर्सली प्रपोज सामने है ना, तो वो भी डिक्रीज होगा। अगर वो डिक्रीज है तो न्यूमेरिकल एपर्चर क्या होगा, इंक्रीज होगा, है ना। वेट वापस बताती हूँ। तो डी डिक्रीज हो रहा है तो डी वेट डी डिक्रीज हो रहा है तो ये इस लैम्डा इसका क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो ये भी क्या होगा, डिक्रीज होगा। एंड, एन साइन अल्फा क्या है, इसका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो ये इंक्रीज होगा। अब देखो क्वेश्चन में हमें ये देखना है कि लैम्डा क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, शॉर्टर होना चाहिए, एंड जो न्यूमेरिकल एपर्चर है वो कैसा होना चाहिए, बढ़ना चाहिए। अब देखो कहाँ पे दे रखा है, shorter wavelength decrease numerical aperture, यहाँ पे डिक्रीज नहीं हो रहा है, यहाँ पे तो क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो ये तो होगा नहीं ऑप्शन नंबर फर्स्ट। बी में क्या दे रखा है, शॉर्टर वेवलेंथ ठीक है, इंक्रीजिंग द न्यूमेरिकल एपर्चर ठीक है, ये भी सही है, तो बी आपका होगा करेक्ट। सी में क्या दे रखा है, लॉन्गर वेवलेंथ, ये तो ऐसे करेक्ट हो गया, और डी में भी लॉन्गर वेवलेंथ, ये भी करेक्ट इनकरेक्ट हो गया ना। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा बी करेक्ट। इस क्वेश्चन को पॉज करो, वापस देखो क्या क्या चीज़ें दे रखी है। रिजॉल्विंग पावर इसका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है डी, तो ये इसका डायरेक्टली इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा ना, तो ऐसे करके हम क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। ये जो फॉर्मूला है इस, इसको अच्छे से देख लेना, क्योंकि इस फॉर्मूले के बेस पे डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं।
Question number 94, according to the Beer Lambert law abundance is. देखो बियर लैम्बर्ट लॉ के बारे में भी न्यूमेरिकल्स आ जाता है, कभी उसकी, अ, यूनिट के बारे में पूछ लिया जाता है, कभी क्या। तो बियर लैम्बर्ट लॉ का जो फार्मूला है वो आप अच्छे से लर्न कर लेना। That is the A is equal to E C L. What is the A? A is the absorbance. What is the E is the molar absorbance coefficient and the C is the molar concentration and the L is the path length. Okay? And इन सबकी यूनिट के बारे में आपको पता होना चाहिए। मान लो कि मोलर एब्जॉर्बेंस की यूनिट पूछे गए तो इन दोनों को क्या करो, सामने नीचे लेके जाओ, नीचे लेके जाओगे तो इसका सी का क्या होता है, एम होता है, एल का सी एम होता है, तो अगर वो इसके नीचे जाएगा तो वो इन्वर्स हो जाएगा, तो इसकी यूनिट ही हो जाएगी। तो इसकी यूनिट भी अच्छे से लर्न कर लेना, इसके बारे में भी क्वेश्चंस एक बार पूछा गया है। ओके, तो यहाँ पे Beer Lambert law absorbance is, absorbance किस किस के ये जो ए है किस किस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये है molar absorbance, concentration and path length के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो directly proportional, inversely proportional to concentration, inversely तो है नहीं, है ना, ए अपॉन वन अपॉन सी थोड़ा ना है, ऐसा थोड़ा ना है, नहीं ये तो नहीं होगा। बी में क्या दे रखा है, directly proportional, A is proportional to C है ना, ये देखो ए इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल सी, तो ये हो सकता है। सी आपका क्या दे रखा है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू ट्रांसमिटेंस, ये तो होगा ही नहीं, एंड नन ऑफ अबव ये भी नहीं होगा। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा B correct. Question number 95, the tendril of the garden pea coil around the support during the long day is known as. Option number first क्या दे रखा है, दैट इज द फोटोट्रॉफिज्म। देखो फोटोट्रॉफिज्म का मतलब क्या होता है, the action of plant turning toward to toward और the away from the light. Means मान लो किसी प्लांट को अगर मैंने सनलाइट में रखा तो सनलाइट की प्रेजेंस में अगर वो अपना मूवमेंट चेंज कर रहा है, या तो उसकी साइड रख रहा है या फिर उसकी अवे फ्रॉम रख रहा है, है ना, तो इस टाइप के जो मूवमेंट्स होता है उस टाइप का वो जो, अ, लाइक शो कर रहा है उसको हम बोलते हैं फोटोट्रॉफिज्म। ओके, सनलाइट की प्रेजेंस में अपनी कुछ एक्टिविटी शो कर रहा है। दूसरा आपका होता है थिग्मोटैक्सिस। थिग्मोटैक्सिस का मतलब होता है the motion of the or orientation of the organism in response to the touch of stimuli. Means किसी को टच करेंगे, उस टच या फिर बाहर से कोई स्टिमुलाई आ रहा है उसकी अकॉर्डिंग अगर वो अपनी डायरेक्शन को चेंज कर रहा है तो उसको हम बोलेंगे थिग्मोटैक्सिस। तो यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। ग्रेविटोज्म, ग्रेविटोज्म है ना, तो इसका मतलब क्या होता है, ग्रेविटोज्म इसका मतलब होता है कि, कि अगर कोई, देखो ये प्लांट है, है ना, वेट वेट वेट, ये कोई प्लांट है ना, प्लांट की जो सूट होगी, जो स्टेम होगी वो अपर साइड जाएगी एंड जो रूट होगी वो डाउनवर्ड, तो उसी को हम, इसी को हम बोलते हैं ग्रेविटिज्म। बस थिग्मोट्रॉफिज्म इसका मतलब क्या होगा कि किसी सपोर्ट, किसी मैकेनिकल सपोर्ट की वजह से कोई चीज़, अ, लाइक, अ, ट्विनिंग ऑफ प्लांट, टेंड्राइल्स है ना, वो किसी मैकेनिकल किसी अपनी ग्रोथ को शो कर रहा है। तो क्वेश्चन में देखो ये तो the tendril of the garden pea coil, वो उसके चारों ओर लपेट रहा है ना, तो during the day, long day is known as, उसको हम बोलते हैं थिग्मोट्रॉफिज्म। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा D correct.
Question number 96, what do you mean by apoptosis? कितना सिंपल क्वेश्चन है, एपोप्टोसिस का मतलब क्या होता है, आप क्या समझते हो एपोप्टोसिस में? तो देखो आपने सेल डेथ के बारे में सुना होगा, तो देखो ये वैसे ही क्वेश्चन रिपीटेटिव है। सेल डेथ टू टाइप की होती है, एक होती है प्रोग्राम सेल डेथ, ध्यान से सुनना, एक होती है प्रोग्राम सेल डेथ, दूसरी होती है नेक्रोसिस। ओके, तो देखो नेक्रोसिस का मतलब होता है कि आ, किसी एक्सीडेंटली अगर हमारी कोई सेल डेथ हो जाती है, मीन्स मान लो कि हमें कोई चोट लग जाती है, हमें लाइक कुछ कहीं गिर जाते हैं ना, तो, तो उस टाइम में जब वो हमारी सेल वो डेड हो जाती है, उस, उस सेल को हम क्या बोलते हैं, नेक्रोसिस। मीन्स एक्सीडेंटली, मीन्स उसकी लाइफ ख़त्म नहीं हुई थी बट एक्सीडेंट की वजह से, एक्सीडेंटली किसी रीज़न की वजह से उसकी सेल की क्या होगी, डेथ हो गई, उसको हम बोलते हैं नेक्रोसिस। ओके, सेकेंड चीज़ आता है आपका प्रोग्राम सेल डेथ। ये अगेन टू टाइप का होता है, एक होता है एपोप्टोसिस, दूसरा होता है ऑटोफैगी। ध्यान से सुनना, दूसरा आपका होता है ऑटोफैगी। ओके, देखो ऑटोफैगी का मतलब क्या होता है, मान लो कि आपका बॉडी के अंदर कोई सेल ऑर्गेनल्स है, है ना, कुछ भी सेल ऑर्गेनल, उसकी लाइफ साइकिल खत्म हो गई, लाइफ खत्म हो गई, अब उसकी लाइफ खत्म हो गई तो उस ऑर्गेनल को भी लाइक बॉडी से मीन्स होता है ना, उसकी भी डेथ करानी होती है। तो हमारे बॉडी के अंदर लाइसोसोम प्रेजेंट होता है। लाइसोसोम क्या करते हैं, जो काम के नहीं होते हैं सेल ऑर्गेनल्स या उसकी लाइफ साइकिल खत्म हो चुकी है, उसको क्या करता है, इंगल्फ कर लेता है। ओके, तो उसको हम बोलते हैं ऑटोफैगी, मीन्स ये उसको इंगल्फ कर लेता है, ओके, सेल ऑर्गेनल्स को, तो वो लाइसोसोम का काम होता है। तो एक तो ये हो गया। दूसरा चीज़ होती है आपका एपोप्टोसिस। एपोप्टोसिस का मतलब क्या होता है कि, कि कोई सेल है उसकी एज हो गई है, मान लो हमारी भी एज हो जाती है, है ना, एजिंग की वजह से फिर पर्सन की डेथ हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि उस पर्सन की जो लाइफ है वो ख़त्म हो चुकी है। तो एजिंग के अकॉर्डिंग अगर एज हो गई है, उसकी लाइफ की पूरी एज हो चुकी है, फिर उसकी डेथ होती है ना, तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं, हमारे बॉडी के अंदर लाइक बहुत सारे पाथवे एक्टिवेट हो जाते हैं, फिर उस पर्सन की डेथ हो जाती है क्योंकि एज, उसकी एज क्या हो गई है, कंप्लीट हो चुकी है। तो अगर एज कंप्लीट होने के बाद जो डेथ होती है उसको हम बोलते हैं एपोप्टोसिस। तो ये कैसी है, प्रोग्राम सेल डेथ, है ना, सेल की पूरा लाइक पूरा प्रोग्रामिंग होती है, पूरा वो केमिकल्स पाथवे रिएक्ट हो, एक्टिवेट होते हैं, फिर वो सिग्नल देते हैं वगैरह, बहुत सारा लंबा प्रोसेस होता है। तो यहाँ पे जो आंसर होगा आपका, तो एपोप्टोसिस क्या है, that is the program cell death, उसी का तो टाइप है। ऑप्शन नंबर आपका होगा ए करेक्ट। आई होप आपको पता लगा होगा। ऑटोफैगी का भी कभी कभी पूछते हैं कि लाइसोसोम किसका, लाइक किसका पार्ट है, लाइसोसोम में क्या होता है, तो ऑटोफैगी होता है, तो ये चीज़ भी ध्यान रखना है। नेक्रोसिस में भी कभी क्वेश्चन आ जाता है, तो इसलिए मैंने ये तीनों चीज़ें आपको समझा दी है। Question number 97, during gastrulation the developing of embryo undergoes. इस क्वेश्चन को पूरे पढ़ने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन की जो लास्ट लाइन है वो क्या दे रखी है देखो, which one of the following layer is responsible for the development of skin and the nervous system. कौन सी सेल है जो कि स्किन एंड नर्वस सिस्टम की डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है? आपको पता है तीन टाइप की जर्म लेयर होती है, एक होता है एक्टो, एक होता है एंडो, एक होता है मेसोडर्म, है ना।
तो तीनों सेल्स अलग-अलग फॉर्मेशन करता है। ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कभी आपको लंग्स के बारे में पूछा जाता है, कभी डाइजेस्टिव एंजाइम के बारे में, कभी कार्डिक सेल्स के बारे में, ब्लड सेल्स के बारे में ना, कि किसका ओरिजिन कहाँ से हुआ है, तो आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे जो स्किन है, स्किन का ओरिजिन किसका थ्रू होता है, एंडोडर्म्स के। तो ऑप्शन कहाँ है, एंडोडर्म, ये रहा ऑप्शन नंबर सी के अंदर। एंड जो नर्व सेल्स होती है वो भी एंडोडर्म होती है। सो ऑप्शन नंबर सी होगा आपका correct. Question number 98, the growth of organism occur when. किसी ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ कैसे होगी? देखो हमारी बॉडी के अंदर दो प्रोसेस होते हैं, है ना, अ, दो टाइप के मेटाबॉलिज्म होते हैं, एक होता है एनाबॉलिज्म, एक होता है catabolism. Ana means add, cata means काटना मीन्स तोड़ना, ऐसे आप लर्न करोगे तो अच्छा रहेगा। एना मीन्स ऐड मीन्स जुड़ना। कोई छोटा छोटा मॉलिक्यूल्स मिलके अगर किसी लार्ज मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन करता है, that is that process is known as the anabolism. Okay, catabolism का मतलब होता है कि कोई बड़ा मॉलिक्यूल था वो टूट के छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स में ब्रेक डाउन हो गया, वो हो गया कैटाबॉलिज्म। अब आप भी सोचो हमारी बॉडी के अंदर क्या चीज़ ज़्यादा होनी चाहिए, एनाबॉलिज्म होना चाहिए या फिर कैटाबॉलिज्म? ऑब्वियसली बात है जो चीज़ बड़ी होगी वो चीज़ ज़्यादा होना चाहिए, एनाबॉलिज्म ज़्यादा होगा, है ना। तो एने, तो आपका जो आंसर होगा that is the anabolism, means anabolism higher than the catabolism, है ना। सो ऑप्शन नंबर ए होगा आपका correct. Question number 99, name of the unique cytokinin present in tender coconut milk abundant. Direct question है तो आपको पता होना चाहिए, that is the zeatin. Okay, option number D. Question number 100 and the last question of this slide. The principle of the numerical taxonomy in the plant system was developed by, तो वो आपको पता होना चाहिए, that is the option number B, Smith and the Snoeker. Okay, so इस वीडियो के अंदर हमने टोटल 100 क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया है, है ना। एंड इसी के साथ आपका central university MSc life science का जो paper solution है वो हो गया कंप्लीट। और देखते हैं उसके बाद में आपको क्या-क्या चीज़ों की रिक्वायरमेंट है तो आप मुझे कमेंट में बता देना। ओके, एंड, uh, जो भी आपकी डाउट है तो वो भी आप मुझे कमेंट में बता देना। एंड, uh, इसके रिगार्डिंग आपको कुछ भी प्रॉब्लम है तो वो भी आप मुझ-, मेरे साथ शेयर कर सकते हो। तो जितना हो सका उतना मैंने आपको पे-, आपको पेपर सॉल्व करा दिया। ला-, एटलीस्ट लास्ट 5 ईयर के मेरे इस चैनल पे आपको मिल जाएंगे। बाकी तो 2017 एंड 2015 का तो पेपर ही नहीं है तो सॉल्व कैसे कराऊंगी। अगर आपके पास है देन आप मुझे मेल कर देना, अदरवाइज टेलीग्राम ग्रुप तो है ही है, वहाँ पे मुझे आप सेंड कर देना। Okay, so thank you so much for watching my video. Bye bye, take care.